देश में आई कोरोना महामारी और उसे रोकने के लिए लगे lockdown ने न जाने कितने उद्योग धंधों पर हमेशा के लिए ताला लगा दिया है। न जाने इसलिए क्योंकि सरकार ने lockdown से हुए नुकसान के बारे में जानकारी देने से इनकार कर दिया था। उसने कहा था कि इससे जुड़े आंकड़े उसके पास नहीं हैं, लेकिन सच्चाई की एक झलक 2019-20 के ITR यानी इनकम टैक्स रिटर्न से मिल जाती। आयकर विभाग के मुताबिक 21 दिसंबर तक दो लाख सत्रह हजार लोगों ने ITR वन, उन्यासी दशमलव आठ दो लाख लोगों ने ITR टू, तैंतालीस दशमलव एक आठ लोगों ने ITR थ्री और छब्बीस दशमलव पाँच छः लाख लोगों ने ITR चार दाखिल करा। कुल मिलाकर अब तक तीन दशमलव सात पाँच करोड़ लोग ITR भर चुके हैं। साल 2018-19 में पाँच करोड़ पैंसठ लाख लोगों ने ITR फाइल किया था। हालांकि 2019-20 के ITR भरने के लिए अभी भी सात दिन बचे हैं, लेकिन आशंका है कि यह आंकड़ा साल 2018-19 के आंकड़े से भी कम ही रहने वाला है। इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है कोरोना और lockdown की वजह से हुई आर्थिक तबाही। चार महीने पहले देश के सबसे बड़े बैंक SBI की एक रिसर्च रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया था कि चालू वित्त वर्ष में देश की अर्थव्यवस्था को 38 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हो सकता है। इस नुकसान के चलते देश के हर एक नागरिक की सालाना आय में लगभग सत्ताईस हजार रुपए की कटौती होने का अनुमान है। दरअसल देश में प्रति व्यक्ति आय का राष्ट्रीय औसत का एक लाख इक्कीस हजार है, लेकिन कोरोना और lockdown के चलते इसमें बीस फीसदी की कमी आने की आशंका इस रिपोर्ट में जताई गई थी। SBI की इस रिपोर्ट में कहा गया था कि सालाना आमदनी पर सबसे बड़ा झटका गोवा वासियों को लगा है, जिनकी पूरी अर्थव्यवस्था पर्यटन पर चलती है, जो lockdown के चलते ठप पड़ी है। देश में सबसे ज्यादा सालाना प्रति व्यक्ति आय गोवा वासियों की है, जो चार लाख उनसठ हजार रुपये सालाना है, लेकिन अब इसमें एक लाख पाँच हजार नौ सौ छह रुपये की गिरावट आने की आशंका है। इसके बाद नंबर आता है राजधानी दिल्ली का, जो कि तीन लाख पैंसठ हजार पाँच सौ उनतीस रुपये सालाना है, जहां लोगों की आमदनी में सतासी हजार दो सौ तेईस रुपये की कमी आई है। इसी तरह चंडीगढ़ में सालाना औसत आमदनी तीन लाख तीस हजार रुपये में सतहत्तर हजार पाँच सौ पैंतालीस रुपये, तेलंगाना में दो लाख चार हजार चार सौ अट्ठाईस में सड़सठ हजार आठ सौ तिरासी रुपये, कृषि प्रधान राज्य हरियाणा में दो लाख छत्तीस हजार एक सौ सैंतालीस में बावन हजार छः सौ छियानवे रुपये और तमिलनाडु में एक लाख तिरानवे हजार सात सौ पचास में पैंतालीस हजार आठ सौ संतानवे रुपये की कमी आने की आशंका है। जाहिर है आमदनी घटने से बड़ी तादाद में लोग टैक्स ब्रैकेट से बाहर हो जाते हैं और फिर वे ITR फाइल ही नहीं करते। इसका असर ही कम रिटर्न के आंकड़े में दिख रहा है। राहुल गौतम की रिपोर्ट, gonews।